राय बरेली से प्रियंका गांधी वाडरा के चुनाओ लड़ने की अटकलों के बीच राय बरेली वाकियों से जब उनकी राय राय जानी गई तो सभी लोगों ने अपना-पना पच्छ रखा और कहा है कि अगर प्रियंका गांधी चुनाओी मैदान में राय बरेली से आती है तो कॉंग्रेस की जीत पक्की है पर हाँ अगर गांधी परिवार से कोई चुनाओ नहीं लड़ता है तो यह सीट बीजेपी की जोली में जाना तहे हैं वहीं आई ये जानते हैं लोगों ने क्या कहा आप भी तुनिये अलग-अलग लोगों की जुबानी में का तरपाथी नाम है मेरा कॉंग्रीस की तरफ से प्रियंका गांधी का नाम सब्सक्राइब कि ज़िए पहली बात तो यह कि गांधी परिवार जो है इतने दिनों से राइब्रेली से जुड़ा हुआ है कोई ना कोई रहा ही है गांधी परिवार से और हम यह चाहते हैं कि प्रियंका जी आए या राहूल जी आए क्योंकि देख रहे हैं आपकी हमारे यहां राइब्रेली में एमस की विवस्ता है निफ्ट है या एमस में देखे कितनी आदमी को दिक्कत होती थी सरकारी अस्पताल था हमारे एमस की वज़े से कि लोगों के लिए आप जाते हैं द प्रियंका गांधी का कॉंग्रेस से नाम चल रहा है वो गांधी परिवार के द्वारा ही रखी गई है इसलिए मैं चाहता हूं कि गांधी परिवार का ही सदस्य जो है खासकर पियंका जीको राइबली से चुनाव लगना चाहिए जीत पिलेगी जी विल्कुल 100% जीत पिलेगी आपका सीमा मिश्रा प्रिंका गांधी का नाम पॉंग्रेस की तरफ सुमीद्वारी तैकन लिए जा लग रहा है कितनी मजभूती रहे गी अगर परिंका आते हैं मुझे तो 100% लग रहा है कि मजभूती आएगी और चुकि 1952 स से यह क्रम शुरू हुआ है और आज तक इतिहास गवारा है कि राइब रेली में उनकी सरकार बनी है और मुझे यह लगता है कि वह आएंगी तो बहतर विकास भी होगा और चीजें भी बहतर से बहतर होंगी मेरा नाम सुजीत कुमार है प्रियंका गांधी का नाम चलना है कांग्रेश की तरह सुमीद्वारी की क्या लग रहा है मेरी बड़ी खुसी के मैं खुसी से कहना चाहता हूं कि प्रियंका गांधी का अगर चुनाओ में विजे प्राप्त होती है या सत्ता आती है तो पूरे र राइब रैलिंग द्युक्त बात कहें तो पूरे भारत में उन्हों ने जितने कार है उन्हीं रखने वाला है कोई तो कांग्रेश है रखा है विकास उस ने भी करना चाहा है दोर थोड़ा ज्यादा ना चलिपाया इस बीच इसलिए उन्होंने विकास नहीं किया नहीं तो इतना विकास बहुत विकास किया तो हम चाहते हैं कि अगर गांधी परिवार से कोई भी आता है तो हमारा पूरा सपोर्ड हमारी राइबरेली का पूरा सपोर्ड उनके लिए